Hello good morning friends, welcome back to my channel. कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ आप लोग बहुत अच्छे होंगे और मैं भी अच्छी हूँ। तो फिर मैं आप लोगों के साथ एक नई ब्लॉग लेकर आ गई हूँ। तो ये ब्लॉग जो भी है जैसा भी है आप लोग ज़रूर अपना प्यार और सपोर्ट दीजिएगा। और जो भी मेरी वीडियो में कमी है वो मुझे आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। तो यहाँ पे सुबह का टाइम है, सुबह के नौ बज रहे हैं और आज मेरी मतलब जल्दी हो रही है जो भी काम है। और बच्चे स्कूल जा चुके हैं क्योंकि बच्चों के जाने के बाद ही कोई काम हो पाता है। तो आज मैं जल्दी फ्री हो गई हूँ क्योंकि मॉर्निंग में नींद पहले खुल गई थी तो बच्चे अभी सो मतलब सो के उठे नहीं थे, तभी मैंने झाड़ू लगा लिया था। पोछा मैंने नहीं लगाया था क्योंकि बच्चे शूज़ वगैरह पहनते हैं ना तो फिर हो जाती है मिट्टी मिट्टी थोड़ा बहुत। तो फिर झाड़ के फिर मैं पोछा करती हूँ। और पूजा वगैरह करने के बाद फिर मैं आ गई हूँ किचन में। और बच्चों को मैंने आज सुबह नाश्ते में दिया था सैंडविच। उन लोग को सैंडविच खाने का मन था क्योंकि इधर ना इस समय ये सब चीज़ें मैं नहीं दे रही थी, तो मैंने सोचा चलो बच्चों का भी मन है डेली के वही पराठे सब्जी, तो ये सबसे मन भी उब जाता है खाते खाते। तो फिर मैंने ब्रेड मंगाया था, तो मुझे लगा चलो आज ये सिंपल सा ना बच्चों के लिए उन्हीं लोग के हिसाब से ज़्यादा एक मिर्चा मैंने बस डाला था। और आलू को मैं थोड़ा सा फ्राई कर लेती हूँ, मिर्चा प्याज और थोड़े से मसाले डालकर। तो बच्चों को मैंने दे दिया था और ये बचा था इतना थोड़ा सा, तो ये हुआ कि चलो हम लोग भी नाश्ता कर लेंगे, बना लेती हूँ। तो ये भी घर पे है, इन्हें इन्होंने दो दिन की छुट्टी ली थी तो ये भी घर पे है, तो इनको दे दूँगी और मैं भी खा लेती हूँ, नाश्ता हो जाएगा हम लोग का। उसके बाद फिर खाने की तैयारी भी करूँगी। और आज मुझे अभी डॉक्टर के पास भी जाना है, दवा मेरी ख़त्म हो गई है और जो इंजेक्शन मुझे लगना था तो वही लगवाना है और आज के लिए सिर्फ दवा थी। तो देखिए कब जाती हूँ, वैसे तो शाम को जाना होता है, सो दोपहर में अगर जाऊँ तो डॉक्टर जहाँ देखते हैं अपने क्लिनिक पे, तो प्राइवेट में तो वहाँ नहीं मिलते हैं और, और शाम को अपने क्लिनिक पे मिलते हैं और दोपहर में ना वहाँ सरकारी जो हॉस्पिटल है वहाँ पे मिलते हैं, तो वहीं पे देख ली हूँ। तो अभी वहीं पे जाना होगा क्योंकि बात हुई है शायद इनसे और मुझे पता नहीं है कब जाना है कब नहीं। तो यहाँ पे देख सकते हैं मैंने सारा आलू ना जितना भी था तो ब्रेड में लगा के और फिर थोड़ा सा हल्का हल्का मैं थोड़ा सा मैंने घी लगाया है, बहुत ज़्यादा नहीं, तो उतना भी बस थोड़ा सा मतलब सीख जाए अच्छे से, तो वो फिर मैं इस पर रख देती हूँ और एक बार में हो जाएगा, दो बार में थोड़ा सा और बच गया है, एक और आधा।
तो फिर इसको सेक के और फिर हम लोग नाश्ता कर लेंगे। और उसके बाद से अभी मुझे दवा भी खानी है, तो नाश्ता वगैरह करने के बाद मैं अपनी दवा भी खा लेती हूँ। और सिर्फ आज का था, तो यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे मैं अपनी दवा निकाल ली हूँ, तो दवा मैं खा लूँगी। और उसके बाद से थोड़े देर आराम करने के बाद फिर मैंने खाना वगैरह बनाया था। और उसके बाद से बच्चों के आने के बाद फिर मैं आ गई थी हॉस्पिटल। और यहाँ मैं बैठ के वेट कर रही थी डॉक्टर का। और हॉस्पिटल में ना एक डेढ़ घंटा बाद डॉक्टर मिले थे हम लोगों से।
हेलो फ्रेंड्स, तो अभी शाम के चार बज रहे हैं और मैं आप लोगों से अभी मिल रही हूँ। मैंने सुबह ही वीडियो स्टार्ट कर दी थी, लेकिन उसके बाद से कुछ भी हो नहीं पाया, कुछ आ, कुछ काम आ गया था तो मैं कोई भी वीडियो नहीं बना पाई, क्योंकि मुझे जाना था डॉक्टर के यहाँ। और ये हुआ कि सुबह ही जाना है, तो फिर मैं क्या की फटाफट से खाना वाना बनाई नाश्ता करने के बाद। तो फिर फ़ोन आया कि नहीं, डेढ़ बजे के ढाई डेढ़ या दो बजे डॉक्टर, डेढ़ बजे मिलेंगे डॉक्टर। तो उस समय वो ना क्या करते हैं, ओटी में रहते हैं, वो सरकारी हॉस्पिटल में, वहाँ मतलब ऑपरेशन थिएटर में उस समय रहते हैं, तो वहीं उनसे मतलब हम लोग मिल सकते हैं। नहीं तो वैसे जहाँ मैं दिखाने जाती हूँ तो वो तो अपना प्राइवेट देखते हैं, लेकिन अगर जिस और कोई काम रहता है तो वहीं वो मिलते हैं। तो मुझे इंजेक्शन लगवाना था, जो इंजेक्शन एलर्जी के लिए उन्होंने बोला था, तो थ्री मंथ के लिए, एक पहले मंथ में लगेगा, एक दूसरे मंथ में और एक तीसरे में। तो तीन महीने के लिए मुझे थोड़ा आराम रहेगा। अब देखती हूँ, अभी तो आज पहला लगा है, तो उसी के लिए मुझे जाना था। तो मैं कोई वीडियो बीच में नहीं बना पाई, आप लोगों से बातें भी नहीं कर पाई। और मैं बच्चों का इंतज़ार कर रही थी कि चलो डेढ़ बजे आएंगे तो फिर निकल जाऊंगी। तो बच्चे आए डेढ़ बजे, तो तुरंत हम लोग निकल गए। और वहाँ पे जाके हम लोग कोई मतलब तीन सवा तीन बजे डॉक्टर हम लोगों से मिले। एक डेढ़ घंटा हम लोग को, डेढ़ घंटे तक, डेढ़ घंटे से ऊपर हम लोग को इंतज़ार करना पड़ा, तब जाके डॉक्टर मिले। और सरकारी हॉस्पिटल में जाके ना सफाई तो बहुत थी, लेकिन मतलब कहीं कहीं गंदगी भी होती है और ब्लड वगैरह टूटा फूटा, मतलब सरकारी हॉस्पिटल में जाइए तो बहुत सारे हर तरह के मरीज़ दिखते हैं आपको। तो वो चीज़ें देख के ना एकदम से दिमाग ख़राब हो गया। सफाई में कोई कमी नहीं थी, सफाई तो पूरी थी, लेकिन ये होता है ना कि कहीं किसी का पैर, कहीं किसी का सर, कहीं किसी के, मतलब हम जहाँ गए थे, जहाँ मुझे जाना था, तो वहाँ नाक कान गले के जो डॉक्टर हैं, तो किसी के कान का ऑपरेशन, किसी के गले का, किसी के नाक का, और देख के दिमाग मेरा एकदम से ख़राब हो गया था। और फिर वहाँ से आने के बाद, और अगर सरकारी हॉस्पिटल में जाओ तो फिर वहाँ से आने के बाद वैसे मन नहीं होता है कि घर में घुसो। तो मैंने क्या किया, आई और उसके बाद से बिना खाए हम लोग गए थे, सिर्फ नाश्ता करके मैं गई थी और फटाफट से किसी से खाना बना के। तो वहाँ से आने के बाद आते आते साढ़े तीन तो हो ही गए हैं, अभी चार बजने वाले हैं और साढ़े तीन बजे मैं आई हूँ। तो फटाक से मतलब फटाफट नहा के, फिर मन नहीं हो रहा था ना कि मैं घर में घुसूँ।
तो वही नहा के और आप लोगों से आ रही हूँ। अभी मैं आप लोगों से मिल रही हूँ, अभी इस टाइम बातें कर रही हूँ और शाम को नहाई हूँ तो प्रॉब्लम तो मुझे होगी, लेकिन मन नहीं मान रहा था बिल्कुल, तो फिर मैंने नहा लिया। अगर वही मैं प्राइवेट क्लिनिक या कहीं जाती हूँ तो वहाँ मुझे उतना वो नहीं लगता है क्योंकि सफाई भी रहती है, उतनी मुझे कोई दिक्कत नहीं होती। लेकिन वहाँ से आने के बाद ना मेरा मन मतलब बिल्कुल भी अजीब सा मुझे होने लगता है। फिर मैं अभी आई हूँ और आप लोगों से बातें कर रही हूँ, तो मैंने सोचा चलो थोड़ी सी बातें भी कर लूँ और उसके बाद से जो भी मेरा शॉपिंग का सामान है तो आज वो मैं आप लोग के साथ शेयर करूँगी। बहुत ज़्यादा कुछ तो नहीं है, सिर्फ कपड़े ही शेयर करूँगी और चूड़ी वगैरह छोटा मोटा सामान मैंने लिया है, जैसे आर्टिफिशियल ज्वेलरी वगैरह, तो देखती हूँ वो सब भी मैं आप लोग के साथ शेयर करूँगी। तो चलिए देखते हैं क्या क्या है क्या नहीं है।
फ्रेंड्स तो अभी मेरे घर पे मछली बनने जा रही है। अभी मैं पढ़ाई करने जा रहा हूँ। तो आप मेरी मम्मी को कभी सपोर्ट नहीं करते करते हैं। तो कितना काम करती है मेरी मम्मी आप लोगों के लिए कि आप लोग सपोर्ट करें। तो आप थोड़ा मोड़ा सपोर्ट कर लिया करिए।
और यहाँ पे ना मैं बात कर रही थी तब तक बाबू आ गया था मार्केट से और इसके पहले जब बात कर रही थी तो ये अपने पापा के साथ गया हुआ था मार्केट और अभी आ गया है तो दोनों ने इतना शोर करने लगते हैं अपने में लड़ाई, तो फिर आवाज़ क्लियर नहीं आ रही थी तो मैंने यहाँ पे म्यूट कर दिया। और इसने जो कुछ भी बातें बोला है ना तो अपने मन से बोला है सच में। कभी-कभी बच्चे ऐसा कुछ बोल देते हैं ना कि लगता नहीं है कि ये खुद से बोल रहे होंगे, लेकिन बच्चे भी समझदार होते हैं, उनको भी कभी-कभी कोई कुछ-कुछ बातें समझ में आ, आ जाती है। तो मुझे शायद मुझे देखता होगा वीडियो बनाते हुए तो वही उसको लगता है, तो जो बातें वो सुनता है वही उसके मन में आया तो उसने बोला। और यहाँ पे मैं आप लोगों से कुछ बातें कर रही थी, मुझे याद नहीं है मैं क्या बोल रही थी क्या नहीं। और एक चीज़ और बोलना चाहती हूँ आप लोगों से, सॉरी, क्योंकि मैंने कहा था अभी इस, इसके पहले, अभी थोड़ी देर पहले मैंने आप लोगों से बातें की, मैं आप लोग को दिखाऊंगी जो भी मैंने शॉपिंग की है। तो वीडियो तो मैंने बनाई थी, लेकिन वीडियो ना गलती से मुझसे ही डिलीट हो गया, क्योंकि बाबू जब वीडियो बना रहा था तो तीन चार वीडियो उसने रिकॉर्ड किया था अपना, तो अच्छा नहीं था तो वो कुछ डिलीट कर दिया था, एक आध मुझसे था तो वो मैंने डिलीट कर दिया। थोड़ा-थोड़ा वैसे ही वो भी घुमा फिरा के वीडियो बना लेता है, तो उसी के चक्कर में ना वो वीडियो भी डिलीट हो गई। और बहुत मुश्किल से कितने दिनों से सोचते सोचते मैंने बनाया था, लेकिन फिर डिलीट हो गई, तो मुश्किल ही है कि फिर मैं वीडियो बना पाऊँगी, तो सॉरी उसके लिए कि मैं जो कुछ भी दिखा नहीं पाई। तो चलिए कोई नहीं, देखूँगी अगर हो पाएगा तो ठीक है, नहीं तो फिर वही शादी के टाइम आप लोग देखिएगा जो भी होगा। मैंने बहुत दिन से सोचते सोचते, क्योंकि ना इतना मुश्किल होता है हर चीज़ निकालो दिखाओ, फिर उसको अच्छे से रखी थी मैं, निकाली दिखाई, फिर उसके बाद फोल्ड करना रखना बहुत बड़ा काम हो जाता है, तो अब तो शायद मुश्किल है। तो चलिए कोई नहीं, आप लोग समझ सकते हैं। और यहाँ पे मैं क्या बात कर रही थी तो मुझे नहीं पता, लेकिन जो भी है और कैसी लगी मेरी वीडियो आप लोग ज़रूर बताइएगा, और प्लीज़ अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो बाय। तो।